हाज जोड़ लिए आठ साल हो गए हाज इने मौका देते देते हम परिशान हो गए इस निकमी सरकार ने दिल्ली को बरबाद कर दिया आज सबसे पॉल्यूटेट सिटी है दिल्ली शर्माइन चाहिए केजिवाल साब को अस्तामा से लोग परिशान है सांसों की बीमारिया हो र लिए थी आज सबसे पॉल्यूटेट में लाके खड़ा कर दिया केजिरिवाल आज हम बीजेपी का अरविंद केजिरिवाल का यहां पे धर्बना यहां पे इनका कारे लेका घेराव कर रहे हैं आज यहां दिल्ली में अस्पतालों में लोग दम घोट रहे हैं चोटे- है वहां तो यह कुछ करनी रहे हैं नरंदर मोधी जी के दिखता है न जृट में एसी उनके वादशारे खोक लें सब जूट बोलते हैं नरंदर ने के इंदर दों हमारे तानेशा悦 मोधी जी की सरकार रही तो यह पुश नहीं कर रहा है तो इन्होंने मरने के लिए मुटाया कि ये सरकारे निगमी सरकारे हैं आपको अपने ध्यान खुद रखना होगा और आप अपने घर पे रहें सेफ रहें यहां के बजाए वो जगा जगा प्रचार करें दिल्ली संबल नहीं रही है दिल्ली को बर्बाद कर दिया नमस्कार मैं नूर जाओ और आप देख रहे हैं जनित अवास इस वक्त में मौझूद हूँ कॉंग्रेस कार्याले के सामने और यहां आप लोग देख सकते हैं कि यहां पे लोगों की भीड एकत्रित हो गई है और यह क्यों एकत्रित हुए हम आपको बता दें जो प्रदूशन का स्थर जो बढ़ता चला जा रहा है एक्दम से लोग को सास लेने में दिक्कत हो रही है लोग को मास लाकी निकलना पड़ेगा आप देख लिए जो यहां के सांसद है मनुस्तिवारी हमारे लोग सवागा उत्तरपुर्वी लोग सवागा या दिल्ली का यह है और अरविंद केजरिवाल तो इस चीज में बिजी है आज कि वो सरकार कहां से चला है जेल से चला है या बाहर से चला है और पैसे हैं तो माक्स नहीं बारतर लोगों को लोली पॉप दे रहे हो तो मैं कहना चाहता हूं सरकार की दमकारी नीतियों खलाज हम यह माक्स बाट रहे हैं और आज हम बीजेपी का अरविंद केजिवाल का यहां पर धरबना यहां पर इनका कारे लेगा घेराव कर रहे हैं तो बता देना चाहता हो आने वाले टाइम अगर नरेंदर मोधी अगर हावा कम नहीं हुई यहां पर लोग मर रहे हैं तो इसमें नरेंदर मोधी क्या करें हवा कम करने के लिए आप एक चीज़ बताए अगर आपके पत्रकार है आपके घर में कोई पानी नहीं है दूद न पर राजनीती करें अरे यहां पर देख लिजी जितने होस्पिटल बरें सब हिंदू मर रहे हैं आपे किसी की यहां पर बैड नहीं है आप उसमें अस्पतालों में तो आप बता ही हमें लेकिन वहीं केजरी वाल ने बंपटाकों पर बैन लगाया लेकिन वहीं दूसरी तब कुछ लोग ऐसे ही आंदोलन लेके बैठ गए हैं कि हमेशा प्रदूशन पड़ता है तो इसमें बंपटाकों की क्या गलती हो दिवाली पर आप बंपटाके बैन कर देते हैं देखो कॉंग्रेस पार्टी जो है कभी राजनीती नहीं करते तिवार के टाइम पर या किसी की नोकरी पर आप देख लिए 10,000 लोगों की नोकरी चीन लिए आज यहां दिल्ली में असपतालों में लोग दम घोट रहे हैं कि जो नियुकती होनी है बैट बढ़वाने वो हम लड़ना जड़ी चुनाओं में जो वादे कि पूरे करने आज यहां लोग मर रहे हैं यहां मामारी का दोर चला आप देख लिए यहां खड़े हो दिल्ली में यहां पर चार सो चार सो से पार जो हो जुगा है यह आप देखिए लेकिन बंपटा को पर बैन लगाना यह भी से तरीके से आप दिल्ली में जो हैं सराथ की दूद्री कर वाते चावाल कर दोग खातें उसी तरीके से अर्विंद केजरी वाल दिल्ली मा पर तो कोई मुद्ध ही नहीं और इसके विजेपी के पास सिर्फ हिंदू-muslim के लाव को मुद्ध ही नहीं कि लोग ले रहे हैं लोग कह भी रहे हैं आपको मैडम में यह बोलना चाहता हूं कि नरेंदर मोदी जी सिर्फ अपने वोट बटोरने हैं पंजाब में कि लगे बटन पंजार हूं डुह और चाह amazing यह सरी केजरी वाद कंजार में हुए पंजाब को जाएव है जो पराली जला रहा है इसां कई जलाने से速फ भीचानels ऐरी सफली जलाने सेट हो और हर्याना साथ में एक तरह भाजबा की सरकार है हर्याना में पंजाम में ऑमांदमी बाति की सरकार हैं दोनों मिलकर दिल्ली के लोगों को परिशान करें। आप यह धरिकी कि मुंबई Ведь अभी तक धूमाप पोँशंगे। क्या मुंबई के के आगे आहम आदमी पाटी नमाट्वा सरकार बिश्च है और दिल्ली को सिकल 이야기 हो और इवन पीछ हूँ ईए अगर और दी रॉटी वन बने कुछ हो रहा होता तो मैं उसका रिजल्ट आ 나ा और दिए इए उसके । आप देखी केजरिवाल को सुना दिया क्या है कि ओड इवन के लिए क्या है आपके बस कुछ नहीं है ओड इवन पिछले चार-पांस साल से अपको निज़रा रहे लेकिन कुछ नहीं हुआ जब तक जो दिल्ली सरकार जो अतनी बड़ी-बड़ी मशीने लगाई हैं जिस पर क शीला दिख्षित जी सरकारती तो आप दिल्ली का तब का फरक देखी और आज का फरक देखी शीला दिख्षित नहीं यह सब कुछ दिया तो आपको लग रहे हैं यह मार्श निकालने से कुछ होने वाला है कुछ नहीं होने वाला हमने परदर्शन करना है और आज हम जो है लोगों को साथ है चोटे-चोटे बच्चे परशान हो रहे हैं क्या यह स्कूलों को छुटी का समय है एक दिवाली है दिवाली में लोग एक साल में पटाके जलाते हैं ठीक है दो गुंटे का टाइम दे दीजिए आपने वह भी टोटली बैंके दिए कि कितने बड़े- कभी प्रशन लोगों को रुल आणा है तो simply नोगों से हमने बात करी लोग के जगरिवाल और मोधी सरकार है वो प्रदूशन पर कुछ ध्यान नहीं दे रही है और इवन उन्में चलाया था उससे भी कुछ फाइदा नहीं होने वाला है उससे कुछ फाइदा नहीं हुआ सुप्रीम कोट ने ऐसा बोल दिया है और वहीं पर यह लोग मार्श निकाल रहे हैं यह यह कि इनके हाथ में पोस्टर देख पा रहे हैं कि दिल्ली की हवा में जहर जहर जिम्मेदार कौन नरेंद्र मोदी केजरिवाल कैसे नरेंद्र मोदी और केजरिवाल जिम्मेदार हैं मेडम यह दोनों जूटे लोग हैं पाघंडी लोग हैं देश की जनता को धोका दे रहे हैं और सबसे जयादा दिल्ली की जनता को दे रहे हैं आज से नो साल दस साल पिले जब केजरिवाल सरकार में आए थे तो वह यह कहते थे कि पॉलूशन जितना भी दिल्ली के इंदर ही सरकार और देश केंदर तो हमारे तानेशा मोधी इसरकार नहismay के फिर एक वहले हैं तो यह पुछ अब अब दोक्टर को दिखाल करएं ह। इस बच्चे को बक्कुल भारा निकाले अब और अपना ध्यान रखें लेकिन उन्हें इतने कदम उठाए है और इवन चलाया है उसका सुलूशन नहीं है ना सुलूशन तो यह कहा करते हैं कि जम पराली को खरीदेंगे हम यह बनाएंगे सोलर पावर में इस्तिमाल करेंगे किसानों से कर यह खरीद ले तो यह चीज़ प किसानों से खरीदेंगे हम किसानों को नई टेक्नोलीजी देंगे बताएंगे किस तरीके से पराली को और कामों में लिया जा सकता है लेकिन नहीं कर पारा है, नाकाम हो रहा है और इसका कारण जो है दिल्ली की मासुम जंटा को बुगतना पड़ा है तो फिर इस मार्ज निकालने से क्या लग रहा है? क्या हो जाएगा? प्रोडूशन कम हो जाएगा? पहांच राज्यों में चुनाओं में पोचे में अपने अपने अच्कंडे अजमारा हैं, ड्रामे बाजिया करना है, लेकिन दिल्ली के जनता के लिए इनको बिलकुल और रोश नहीं है, ये इन गुंगी बेरी सरकार को जगाने के लिए हमने कदम उठाया है, अपने अर्बि का आने वाले इन लोगों से तो कुछ होना नहीं है, लेकिन दिल्ली के जनता को हम ये भी मैसेज देना चाहते हैं, कि ये सरकारे निगमी सरकारे हैं, आपको अपने ध्यान खुद रखना होगा और आप अपने घर पे रहें, सेफ रहें, लेकिन उन्होंने ऐसा है, से पहले नहीं का था कि पंजाब आप मुझे एक बार देखे देखें, पंजाब से पराली आती है, और अमरिंदर सिंग सहाब के उपर पूरा का पूरा ठीक रह फोड़ देदे, आज इनको पंजाब भी दे दिया गया, लेकिन उसके बाद भी लोग परिशान है, दिल्ली देखें, जब भी दिवाली होती थी, लोगों में उत्सा आता था, बच्चों के अंदर को उमंग होती थी, आज सब उमंग धरी-धरी रह गई, बच्चे पटाखे नहीं पोड़ सकते, बच्चे बम नहीं पोड़ सकते, उसकी वज़ा सिर्फ यही सरकार है, इस निकमी सरक दिल्ली को बरबाद कर दिया, वर्ल्ड की सबसे ग्रीन का दर्जा दिया गया था, शिरादिक्षी जी की टाइम में, आज सबसे पॉल्यूटेट सिटी है, दिल्ली, शर्माइन चाहिए केजिवाल साब को, बजाए हम लोगों की सांसों को दुरुस्त करने के लिए हम अच् आपके सामने है, अस्तामा से लोग परिशान है, सांसों की बीमारियां हो रही है, और यही कोरोना काल में भी नौन दिका तक किस तरीके से हाथ खड़े कर दिये थे, फिर अमिशा जी की को दीम जाकर बैढ़ गए थे, यह आप हमें कुछ ना कुछ मदद कीजी हम चे कुछ होने वाला नहीं है, तो यह लोग समझ चुके हैं, हम लोग समझ चुके हैं कि फ्री के चक्कर में जो दिल्ली हमने खुब्सूरत दी थी, जिस दिल्ली को यकीनन पैरिस बना कर हमने शीला दिक्षी जी ने दिया था, आज उसको बरबाद करके इस केजरिवाल और इसकी सरक आप देखिए जेल में, अब इनका भी जेल में जाने का पक्का हो गया है, अब यह पूछने हैं, जेल से सरकार चलाएं या बाहर से चलाएं, चिदम्रम साहब पर इन्होंने इल्जाम लगा था, और उन्होंने का इस्तिफात देना चाहिए, तो आब इनके उपर क्या नहत हैं, तो उनको दुबारा मौकाद दे के देखें न, क्या पता सुधर जाए दिल्ली में प्रदूशन का स्तर कम हो जाए, ऐसा है हाथ जोड़ लिए, आठ साल हो गए, इन्हें मौकाद देते देते हम परिशान हो गए, फुरी के चक्कर में हमारी सांसों की जो नौबत आ ग उन्लाइन क्लासीज हैं, आपको मालूम है कितना बच्चों पर असर पड़ा, उनके आखों पर असर पड़ा, उनके दिमाग पर असर पड़ा, आज फिर वही ला रहे हैं, और इवन जिसको उन्होंने कहा, और इवन का कोई रिजल्ट नहीं निकला, उसके बावजूद इन कि सबसे ग्रीन सिटी थी, सबसे ग्रीन कैपिसल, दिल्ली थी, आज उसे सबसे पॉलिटेड में लागे खड़ा कर दिया केजरिवादी. तो इन लोगों से हमने बातचीत करी यह कह रहे हैं, जो दिल्ली सब से ग्रीन सीटी ती, उसको उन्होंने प्रदूशिक बना दिया है, प्रदूशन का स्थर बढ़ गया है और यह लोग कोई एक्षिन नहीं ले रहे हैं, तो उसी के जो प्रदूशन स्थर बढ़ रहा है, औ और उसी के खिलाफ जो मौदी सरकार है और जो केजरिवाल सरकार है उसी के खिलाफ के लोग का मार्च निकाल रहे हैं पूरा और कह रहे हैं कि केजरिवाल उनकी सहंना हता voz कुछ कदम उठाने जोए ने परनाद साथ पहले से तो आप इनकी बाद से कितना सहमत है मैं जरूर बताईगा और देखते हैं जन्नित आवाज